आप सभी का स्वागत है आप देश की सबसे लोक्तान्तिक संस्ता संसत के मानसुन सत्र में सधन की कारवाई अलग-अलग माध्यम से देश की जनता को दिखाते हैं उनकी कारवाई को लिखते हैं ताकि संसत की कारवाई सभी जनता को देश में तौरिद गती से मिल सके हैं इसके लिए आपका हमेशा साथ तक योगदान रहता है मानसुन का ये सत्र जो चट्टा सत्र है वो बुन्नीस जलाई से तेरा अगस्त तक चलेगा इस सत्र में कुल गुन्नीस बैटके होगी पिछले हम चोद्वी पंद्वी सोल्वी लोकसवा बैटकों के अगर संख्या को देखें तो चोद्वी में एक सो दस पंद्वी में एक सो बारा सोल्वी में एक सो साथ और सबसे ज़्यादा बैटके हैं सत्री लोकसवा के अंदर हुई है जो अपने आप में रिकोर्ड है और विशेश रूप से कोरोना के इस संकमन के समय हमने तीन सत्र कोरोना के संक में आउट किये जिसमें सामाने सत्रों की अपिक्षा से ज़्यादा मानने सदश उपस्तित रहे अपने सविधानिक दायत्तों को पुरा किया उसकी लिए मैं मानने समी सदशों को अभिनन्दन करता हूँ विशेश रूप से चोथवे सत्र के अंदर सदन की प्रोड़क्टिटी 167 प्रतिशत रही जो अपने आप में रिकोर्ड है देर राती तक बैठ कर मानने सदशों ने विधाई कारे और संसत के अन्य महत्पुन कारें को मैं शामिल हुए मुझे आद है कि वह सत्र के समय संक्रमण की रप्तार तेज थी लेकिन उसके बाद भी सभी मानने सदशों की पस्तिती अपिक्षा से अधिक रही ये भी अपने आप में रिकोर्ड है सदन में जो हमारी समीतियों की बैठक है वो सामाने समीतियों की बैठक कोरोना के संक्रमण के बाद भी पांसो से ज़्यादा सामाने रूप से होती थी इस बाद 380 करीबन बैठके हुई और अधिक्तम विधाई कारे उन्होंने निम्टाए है इस सद्व के अंदर भी हमने कोशिश किये कि सुरक्षा की द्ष्टी से सारे व्यापक इंतिजाम हो ताकि सधन की कारवाई निर्भाद रूप से चल सके कोरोना संक्रमन की दर कम हुई है लेकिन देश के कई राज्यों में अभी भी संक्रमन 5% से अधिक है दिल्ली में संक्रमन कम हुआ है लेकिन संसद में सभी राज्यों के मानने संसद आते हैं इसलिए पिछले सत्तों की अनुसार व्यापक सुरक्षा इंतजाम और सदंग के अंदर बैटने की वैस्ता भी सुरक्षा की डश्टी से कोविड माप डंडों का पालं करते हुए सामाने दूरी पर हमने वैस्ता किया है मुझे आशा है कि मानने सदश्चों का हमें इसमें भी अपेक्षित सयोग मिलेगा आटी पीसियार की सुईधा यहां पर हमेशा अप्तप रहेगी मानने सदश्चों के लिए भी और जो भी मानने गन्मानने वेक्ती सदन की कारवाई के हिस्से हैं और जो पत्कार जगत के लोग हैं उनके लिए भी 24 घंटे आटी पीसियार की सुईधा उप्रत रहेगी ताकि कभी भी हम जाज कर सकें और उसके रिजट भी हम अपिक्षा करेंगे कि 12 घंटे के अंदर से कम समय में उन सब के रिजट आ जाएं जहां तक टीका करण का सवाल है आधिक्तम मानने सदश्चों ने को वेक्सिन या को शेल्ड या अन्य वेक्सिन लगा लिया है इसमें से 311 मानने सदश्चों ने सेकिंड डोज की भी वेक्सिन करा लिये कुछ 23 मानने सदश्च हैं जिनके अभी को वेक्सिन या को शेल्ड या अन्य कोई वेक्सिन नहीं लगा है उसका कारण कुछ लोगों के अभी कोविट की लक्षन हुए थे उसके कारण योट नहीं लगा पाए और दो-t Sche happened不錯 है जो मेडिकोल के कारण नहीं लगा पाए है वादी सभी मानने सदश्चों ने वेक्सिनेशन का कर लिया है सचिवाले के सारे स्टाफ वैक्सिनेशन हो चुका है हमने कोशिच किये कि मानने सदश्यों के जो स्टाफ है उनको भी वैक्सिनेशन हो जाए उसके लिए व्यापत व्यस्ता की गई थी सभी डिस्पेंसियों में आप लोगों से भी आगर है कि यहाँ पर सुईधा है डिक्सेंश्वियो में आप भी वेक्सिनेशन की प्रक्रिया को अपना सकते हैं ताकि हम सब को सुरक्षित रख सके हैं सत्र के दोरान विधाईकारे अनमुद्दों पर बिजनिस एडवाईजिर कमिटी की मिटिंग के अंदर पैसला होगा निड़ने होगा उसकी नुसा सदन की कारवाई चलेगी अठारा तारिक को सदन के सभी फ्लोल्लीटर सभी दल के नेताओं की बैठक होगी जिसमें उन सब के विचार जाने जाएंगे हमारी कोशिश है सदन में व्यापक चर्चा हो विचार विमश हो तरक हो ताकि हम सदन के माध्यम से देश की जनता का अधिक्तम कल्यान कर सके उनके मुद्यादी मुद्धों को समाधान कर सके जो भी माने सदस्य सदन में मुद्धा उठाता है सरकार ने एक सार तक पहल किये कि 377 के जो भी मुद्धे माने सदस्य उठा देते पहले लोकस्वासत्य के अंदर 60-25 प्रतिशत्य जवाब आते थे अब 377 के जवाब विधिन वन मंत के अंदर उनको 95% के जवाब मिलते हैं हमने कोशिश किये कि 19 तारिक को जो सत्य शुरू होगा उसके पहले सभी माने सदस्यों ने जो 377 के उनके मुद्धे उठाएं उनके जवाब मिलेंगे शुनिकाल के अंदर भी जो विशे उठाएं उसके बारे में भी सरकार ने बहुत गंबीता से संग्यान लिया है और उन विशेओं को भी सरकार ने संग्यान लेकर माने सदस्यों को आउगट कराया कई के लिकित जवाब दिये कि कई वों को डारेक्शन दिये गए कि माने सदर्शों से मिलकर जिन तक्थ्यों को उठाए उनकी जानका ही प्राप्त करें और कैसे समाधान हो सकते हैं उसके विकल्पों को ढूंड़ें किन दिए मनती परिशत का गठन हुआ है 37 मान यह नए सदर्श सामिल हुए हैं इससे कई हमारे समीतियों के स्थाम दिख्थ हुए हैं जिनकी कारवाई भी हम पूरी कर लेंगे ताकि निर्वाद रूफ से सदन की कारवाई और समीतियों की कारवाई पुन रूफ से चल सके। विशेश रूफ से मैं एक जानकरिया आपको देना चाहता हूं कि हमने मानने सदश्यों की समता को हम और बैतिन कर सके। वाद विवाद करते समय मानने सदश्यों को पूरी तर्थियों की जानकरी रहे इसके लिए हमने प्रिज्म्यु जो हमारी बहुत वर्षों से हमारी लाइबरिरी के साथ साथ हमारी रिशर्च विंग चलती थी। उसको हमने मानने सदर्श्यों को सरज और सरलूप से उपलब जाएगा इसके लिए 24 घंटे जब कभी भी जिस विशे पर भी उनको किसी विशे का रिसर्च पेपर चाहिए 24 घंटे उनको वो रिसर्च पेपर मिलेंगे आने वाले समय में हम इस लाइबरी को संपुन डिजिटल की करन करने की तरब बढ़ रहे हैं अभी दस्वी लोगस्वा से लेकर और सत्वी लोगस्वा तक कम्प्लीट सदन की कारवाई मेटा डेटा के उपलब उपलब है किसी के नाम से किसी विशे के नाम से वह उस डिवेट को देख सकता है देश के तेरा मानने प्रधान मंतियों की इंग्लीश और हिंदी के अंदर डिवेट या उपलब है हमारी कोशिश है कि 1854 से लेकर अभी तक सदन की सारी कारवाईयों को हम डिगिटिल करन कर लें और मेडा डेटा पर उपलब रहे ताकि किसी के नाम से किसी विशे के नाम से कोई भी कभी भी पुरानी वादविवास समवाद चर्चा को किसी विशे पर हुई उसको देख सके ताकि हम यह उपलक्ता केवल माने सदश्यों के लिए नहीं होगी हम राज्य के विधान सभाई के मानने सदश्य भी इसको उप्योग में ले सकते हैं इसी के साथ राज्य विधान सभां और संसत्त दोनों डिजिटल लाइब्रेयों को एक साथ हम करने जा रहे हैं ताकि किसी भी राज्यकी उस विधान सबार की कारवाई को और लोकसबार की कारवाई को एक प्लेटफार्म पर मानने सुदश्च देख सकें ताकि देश भर के अंदर जितने भी रिसर्च हैं शोध हैं क्योंकि यहां पर बहुत अच्छी डिवेट हुई है चर्चा हुई है जिसकी जानकरी हमारे नोजवान प्राप्ट करना चाहता है कई विश्यों पर आप भी जानकरी चाहते हैं कि किस विश्य पर किस समय क्या चर्चा हुई थी क्या समभाद हुआ था वह आपको तुन्त उबलब होगी इसी तरीके से लाइबरी संग्राले के अंदर भी 24 गंटे ओनलाइन किताबों की सुझधा उप्लब रहेगी माने सदश्य कभी भी किसी भी किताब को मंगाने के लिए ओनलाइन डिलेवरी भी उसको घर पे की जाएगी ताकि माने सदश्य अधिक्तम लाइबरी का कि ये क्या विशे है उनके शोट संदी भी उसमें उप्लब रहेगी ताकि कोई भी माने सदश्य या देश का कोई भी वेक्ती उसमें देख सके और इस लाइबरी का अधिक्तम उप्योग कर सके क्योंकि ये लाइबरी है हमारी विश्य की सबसे बड़ी लाइबरी दिये इस प्रश्णों का उप्यूग भी हैं अभी 92 प्रसेंट लोगों के इनोटीस आते हैं हमारी कोशिश है कि इस लोग सभा के अंदर 100 प्रसेंट लोग इनोटीस प्रश्ण भी लगाएं ताकि हम कागश की वचक भी कर सकें और जितना इनोटीस होगा उसको तुरुन प्रभाव से कि जवाब को भी हम डिजिटल करण करने की कोशिश करें कि उसको नुटकस हम एक फीडवलप करने वाले हैं जिसको हम इस सत्व में या आगले सत्व तक तक उस एप में सारी जान कर रहे हैं उसमें लाइव लोग सभा टीवी रहे ताकि कोई भी अपने मुबाईल पर सब च कि आए ताकि आने वाले भुष्ष के अंदर हाथ में जो हमारा मुबाइल है वह मुबाइल संपुन लोकसवा की कारवायों को देख सके यह भी हम आगे भुष्ष में करने जा रहे हैं हमारी कोशिश है कि मानने सदस्च्चों के लिए यह काराले सहज रूप से उपलब रहे और उनकी शम्तास को बढ़ाने के लिए जो भी उप्योगी सामगरी हो सकती है उसका एक डेटाबेस तैयार किया जाए ताकि जब सदन में डिवेट हो चर्चा हो तो मानने सदस्च्चों को पुरानी चर्चा डिवेट की भी जानकरी हो ताकि वह सदन में एक सार तक बहस कर बात कर सके और उसका काफी लंबे समय लाब मिलता है उस पुरानी जानकरी के अधार पर और विश्य श्लूप से आपको भी पता चल जाता है किस मानने सदस्चने कौन से सत्र में क्या विश्य पर क्या बात रखी थी आज कौन से सत्र पर कौन सी बात रख रहे हैं यह सारी क की सारी जानकरी भी आपको समय स्वय मिल जाएगी इसके लिए हमने सारी व्यस्ताइं किये हैं की लाइबरी को कि डिगिटिक करने के साथ साथ हमारी कोशिश है कि वेपेज पर भी सब चीजें उप्लब रहे उसके लिए भी हमने जितनी पुरानी डिवेट है वह से वह हमने वेब पेज पर लाने का प्रियास किया मुझे लगता है कि बहुत कम समय में अभी ग्यारवी से सत्रवी है और मुश्किल से एक साल के अंदर हमारी कोशिश है कि हम हंड्रेट परसें जो हमारे पास रिकोर्ड में है 1854 से लेकर अभी तक उ मेरी मैं सभी दलों से मेरा आग्र है कि आपने संसत के पांचों सत्तों के अंदर जिस तरीके का सार तक सयोग दिया सार तक चर्चा की समवात किया देर राती तक बेट कर सदन की कारवय में हिस्सा लिया देश की प्रमुक बुद्धों को उठाया अपने शिर्ट के मुद्धों को उठाया इस सत्त के अंदर भी उसी तरीके का सार तक सयोग मिलेगा ताकि देश के हम महत्पुन मुद्धों पर चर्चा कर सके मानी सदश अपने शिर्ट के मुद्धों पर चर्चा कर सके और विधाई कारे भी कर सके ताकि कानून बनाननी से देश की जंता का कल्यान हो कानून देश की हित्मे हो इसके लिए भी सार तक चर्चा हो इसके लिए सभी दलों का अपिक्षित स्योग भी है सदन के अंदर हंगामा वेधान कम से कम हो इसके लिए समय समय पर पिटासिन अधिकारी भी हम चर्चा करते रहते हैं मैं सभी दलों से भी आग्र करूँगा कि हम अपनी बात को संसत में तर्क के साथ रखें वैदान हंगा में नारे बाजी वेल में आने इसको एक्टिविटीज को में कम करने का प्रियास करना जी है देश की जनता भी यह अपिक्षा करती है कि आप सदन में चर्चा करें समवात करें कोई महत्पुर्ण मुद्ध हो तो जितनी गंबीता से उठाना उठाएं तर्कों के साथ उठाएं संसत चर्चा के लिए समवात के लिए और मेरी कोशिश होगी कि सभी माने सदर्चिवों प्रयाप्त समय प्रयात आउसर मिले ताकि वह अपनी बात सदन के अंदर के सके और सरकार की जवाब देते कर सके मुझे आशा है कि हर सदन में कारवाई में आपका सार्थक सयोग रेता है इसी तरीके का सार्थक सयोग इस बार भी रहे मेरी कोशिश है कि व्यापक सुर्क्षा इंतजाओं के साथ ये सदन की कारवाई भी पुराने रिकार्टों को ताकि हम देश की जनता को इस संसत के माध्यम से लोगतांतिक सस्ताओं के माध्यम से हम और सशक्त कर सकें मजबूत कर सकें जनता के बुनियादी बातों को सदन के माध्यम से लाकर सरकार के परती जवाब देते कर सकें और उनके मुद्दों को समाधान करकर देश के अंदर एक अच्छे वातरण को बनाने में सपलता प्राप्त करें इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद